न्यू पेंशन स्कीम का कई वर्षों से लाखों कर्मचारी विरोध करते आ रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार और राज्य सरकारें लगातार इस मुद्दे के ऊपर चुप्पी साधे हुए हैं। मुख्य तौर पर नई और पुरानी पेंशन में जो अंतर पाया गया है, उससे सभी कर्मचारी अवगत हो चुके हैं। इसलिए केंद्र सरकार की 1 जनवरी 2004 की न्यू पेंशन स्कीम का देश के समस्त कर्मचारियों द्वारा बार बार संवैधानिक तरीके से विरोध किया जा रहा है। न्यू पेंशन प्रणाली व पुरानी पेंशन प्रणाली में अंतर से ही देश के लाखों कर्मचारियों में जागरूकता आई है। न्यू पेंशन स्कीम कर्मचारियों की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा करने में पूर्णतया असफल हो रही है, क्योंकि इस स्कीम के अंतर्गत कर्मचारी वर्ग अपने जीवन काल में कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रहा है। जिस तरह पुरानी पेंशन प्रणाली में कर्मचारी अपने को अच्छा महसूस किया करता था, क्योंकि न्यू पेंशन प्रणाली में जीपीएफ सुविधा नहीं है, जिसके द्वारा कर्मचारी अपनी कमाई को स्वयं बचाकर अपनी आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा करने में सक्षम हुआ करता था। इस न्यू पेंशन प्रणाली में कर्मचारियों की कमाई से 10 प्रतिशत की राशि काट ली जाती है और 10 प्रतिशत सरकार देती है। रिटायरमेंट के बाद उसका 60 प्रतिशत हिस्सा कर्मचारी को दे दिया जाता है, इनकम टैक्स काटकर और 40 प्रतिशत की राशि को तीन कंपनियों में रख लिया जाता है। पीएल टीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।